नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप News4Nation पर। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है patna से, जहां पर जदयू विधायक दल की जो बैठक है वो बुलाई गई है। जो सरकार में मंत्री हैं विजय चौधरी, उनके आवास पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ साथ तमाम मंत्री और विधायक और विधान पार्षद इस मीटिंग में हिस्सा लेने के लिए पहुंचे हैं। तस्वीरें आपके सामने हैं। बता दें कि बिहार विधानसभा का शीतकालीन सत्र चल रहा है और ये सत्र कई मामलों में ऐतिहासिक रहा, क्योंकि पहली बार देश में किसी राज्य ने आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट सदन के पटल पर रखा। तो उसके तुरंत बाद जो है थोड़ी देर पहले आज की ही बात करें तो बिहार में आरक्षण का जो कोटा है वो बढ़ा दिया गया, जिसमें जो अब कुल आरक्षण जो है वो पचहत्तर फीसदी हो गया, जिसमें से जो पैंसठ फीसदी आरक्षण है वो है S C, S T, O B C के लिए, जबकि जो दस परसेंट है वो जो, जो गरीब सवर्ण है उनके लिए आरक्षण का कोटा जो है तय किया गया है। और इसी के बाद ये सत्र हंगामेदार रहा। नीतीश कुमार के बयानों को लेकर के जीतन राम मांझी से उनकी जिस तरीके से से कहें कि उन दोनों के बीच में तू तू मैं मैं हुई, उसको लेकर के तमाम तरह की, की जो सरगर्मियां हैं वो देखी गई। कई बार तो ऐसा हुआ कि माहौल बेहद गर्म हुआ। नीतीश कुमार के बयान के बाद बीजेपी के लोगों ने कुर्सी तक उठाए। उसके बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने माफी भी मांगी अपने बयान को लेकर के। और इन तमाम खबरों के बीच में तस्वीरें सामने आ रही हैं जब जदयू के विधानमंडल दल के तमाम नेताओं की जो है वो मीटिंग हो रही है विजय चौधरी के आवास पर। तस्वीरें देखिए आपके सामने हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पहुंचे हैं, सरकार में शामिल मंत्री अशोक चौधरी, मदन सहनी जैसे जो मंत्री हैं वो तमाम लोग जो हैं वहां पहुंच रहे हैं। आपको बता दें कि बिहार विधानसभा का जब कोई भी सत्र आहूत होता है तो नियम के मुताबिक जो है विधायक या और विधान पार्षदों की जो है वो बैठक बुलाई जाती है। इसके पहले सेंट्रल हॉल में तेजस्वी यादव, नीतीश कुमार के साथ साथ लेफ्ट की जो पार्टियां शामिल हैं और कांग्रेस, इन तमाम लोगों की जो है मीटिंग है वो हो चुकी है। और अब पार्टी वाइज जो है वो मीटिंग जो है वो अलग अलग पार्टियां अपने अपने हिसाब से कर रही हैं और तस्वीरें सामने हैं। देखिए किस तरीके से थोड़ी देर पहले ही की है जब नीतीश कुमार पहुंचे हैं विजय चौधरी के आवास पर, और साथ ही साथ जदयू के जो तमाम विधायक, विधान पार्षद और जो उनके कोटे से मंत्री हैं, तमाम लोग पहुंचे और यहाँ पर जो है मीटिंग होगी। इस मीटिंग में किस तरीके की रणनीति हो, क्या कुछ आगे बचे हुए एक दिन में करना है, इन तमाम चीज़ों पर बात हो सकती है। नीतीश कुमार से लगातार एक तरफ नीतीश कुमार के ऊपर प्रेशर डालने की कोशिश हो रही है, लगातार उनसे इस्तीफा मांगा जा रहा है, तो दूसरी तरफ जो है लगातार जो है जदयू नीतीश कुमार को बचाने की कोशिश कर रही है। लगातार कह रही है नीतीश कुमार ने शब्दों का चयन भले ही गलत किया लेकिन उनका कहने का इरादा कुछ गलत नहीं था। लगातार तमाम मंत्री जो हैं, तमाम जो नेता हैं, उनके नीतीश कुमार के बयानों पर उनका बचाव करते नजर आ रहे हैं। हालांकि खुद नीतीश कुमार ने एक तरीके से कहें कि अपने बयानों के लिए माफी मांगी, खुद को शर्मिंदा हैं वो, ऐसी बातें कहीं सदन के अंदर में, और तमाम जो उनके सहयोगी हैं वो लगातार नीतीश कुमार के समर्थन में खड़े हैं। और इस बीच में जब लगातार विधानसभा के अंदर नीतीश कुमार सीधे निशाने पर हैं बीजेपी के, तो जदयू भी इस रणनीति के तहत आगे बढ़ रही है कि जानबूझ करके जो बीजेपी है वो असल मुद्दे से भटकाना चाहती है और लिहाजा वो दूसरे मुद्दों को ज़्यादा तूल दे रही है। मसलन जब आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट पेश हुई उस मामले वाले दिन जो है नीतीश कुमार ने जो मर्यादित बातें कही, उस बात उन बातों को लेकर के बहुत हाई तवा मचाई गई, ऐसा जदयू का कहना है। और दूसरी तरफ जब आरक्षण बिहार में जो है सब कोटा बढ़ाया गया है तो बीजेपी इस खबर को दबाने के लिए जो है जानबूझ करके इस तरीके की रणनीति के तहत काम कर रही है। मीटिंग में क्या कुछ होता है, मीटिंग में के बाद क्या क्या फैसले लिए गए हैं, इस पर भी News4Nation की नजर बनी हुई है। जो भी खबर होगी दिखाएंगे News4Nation पर। नमस्कार।